केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी ने घोषणा की है कि देश का पहला एग्रो कन्वेंशन सेंटर nagpur में स्थापित किया जाएगा। एग्रोविजन के समापन कार्यक्रम को संबोधित करते हुए उन्होंने उक्त बातें कही। गडकरी ने कहा कि फुटाला तालाब के समीप कृषि विद्यापीठ स्थल पर किसानों को फसलों की जानकारी देने के लिए कन्वेंशन सेंटर बनाया जा रहा है।
परियोजना रिपोर्ट तैयार है और 15 दिनों में प्रस्तुत की जाएगी। उन्होंने आशा व्यक्त की कि यह पूरे देश के लिए प्रेरणा का स्रोत होगा। प्रोजेक्ट पर 150 करोड़ रुपए का खर्च किया जाएगा। जमीन मिल गई है। वर्ष भर यहां पर आयोजन होते रहेंगे। यहां पर किसानों को वर्ष भर कार्यशाला के जरिए जानकारी उपलब्ध कराने का काम होगा। एग्रोविजन प्रदर्शनी नियमित शुरू रह सके, इसके अलावा स्थायी भूमि एग्रोविजन ट्रस्ट द्वारा खरीदी जा रही है। जैविक कृषि उत्पादों के लिए एक स्थायी बाजार भी होगा। उन्होंने आशा व्यक्त की कि हम सब मिलकर एक खुशहाल समृद्ध किसान के सपने को साकार करेंगे। एथेनॉल से चलने वाले फ्लैक्स इंजन वाले वाहन जल्द ही बाजार में उतरेंगे। इस संबंध में शासन ने निर्देश भी जारी कर दिया है। जल्द ही वाहन निर्माताओं के प्रतिनिधियों की बैठक भी होगी। गडकरी ने कहा कि वाहन 3 से 6 महीने में बिक्री के लिए उपलब्ध हो जाएंगे। उन्होंने कहा जल्द ही छिड़काव के लिए ड्रोन का इस्तेमाल शुरू किया जाएगा। इससे 50 लाख युवाओं को रोजगार मिलेगा। सांसद रामदास तडस, आशीष पातुरकर, पाशा पटेल, अनिल सोले, डॉक्टर सी डी माई, गिरीश गांधी, रवि बोरटकर, रमेश मानकर, राजेश बागड़ी उपस्थित थे। कदम ने कहा कि कृषि एक अच्छा व्यवसाय है, लेकिन नए प्रयोगों की जरूरत है। उन्होंने कहा कि एग्रोविजन किसानों के लाभ के लिए एक पहल है और इससे निश्चित रूप से किसानों को लाभ होता है। कार्यक्रम का संचालन रेणुका देशकर ने किया और आभार रमेश मानकर ने माना। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news, nagpur.